दूस्तों मैं चवली की भाजी बना रहे हूं यहां पर बने आदा किलो चवली बारी काटके रखी है और यहां पर एक बड़ा सा इसका प्यास और थोड़े से कड़ी पत्ता लिया है एक 5-6 हरी मिर्ची ली है और यह 8-7-8 कलिया लेसून इसको जरा दर-दर असा कूट के ले लेसूना और हरी मिर्ची को इसमें पर में जादा मसाला नहीं आड़ कर रहे हूं कि यहां पर कड़ाय में तेल डाल दिया और एक टीस्पन भर के राई राई को अच्छी तर से क्रैकल होने देते हैं उसके बाद इसमें प्याज और कड़ी पता आड़ करेंगे प्याज को एक थोड़ा सा सॉफ्ट होने देते हैं उसके बाद इसमें आमने जो क्रश करके रखा हुआ लेसून और हरी मिर्ची को आड़ करेंगे अब इसके साथ एक भूनिट के लिए बोन लेंगे प्याज हरी मिर्ची और लेसून पिस सबजे आड़ करेंगे अब इसमें मैं नमक डाल रहे हूं और एक हाफ टी स्पून हल्दी अब एक से दो मिनिट के लिए पकने के लिए देंगे अब इसमें मैं एक दो से तीन टेबल स्पून नारेल डाल रहे हूं नारेल डालने के बाद और एक से दो मिनिट के लिए पकाएंगे फ्रेश नारेल डाला है दोस्ताज की मेरे रसेपी अगर आपको पसंद आई तो प्लीज मुझे लाइक करें प्लीज मुझे लाइक करें सबजी बनकर तयार है दोस्तों पसंद आई तो प्लीज सपोर्ट करें तैंक यू